वेल डियर स्टूडेंट्स, आज हम Fourier series में नेक्स्ट टॉपिक पे बात करेंगे और ये टॉपिक जो है वो even और odd functions हैं। even और odd functions इससे पहले भी आपने काफ़ी दफ़ा पढ़े होंगे, लेकिन हम लोग देखना चाहते हैं कि Fourier series में आप even फंक्शन की एक्सपेंशंस कैसे यूज़ करते हैं और odd functions की एक्सपेंशंस कैसे यूज़ करते हैं। सो, सबसे पहले मैं स्टार्ट लेता हूँ। फ़र्ज़ किया मेरे पास एक फंक्शन एफ ऑफ एक्स हो, तो इसके लिए कंडीशन ये हो कि अगर f of minus x equals to f of plus x हो, लाइक like अगर आप f of x में आ, उसको f of minus x put कर दें और आपका रिजल्ट वही f of x आ जाए, तो इसका मतलब ये होगा then f of x is called even function. For example मैं एक आसान सी एग्जांपल लेता हूँ। फ़र्ज़ किया मेरे पास f of x जो है वो x स्क्वायर हो, तो x स्क्वायर वाला फंक्शन जो होगा ये आपके पास एक even फंक्शन है। उसकी रीज़न ये होगी कि फ़र्ज़ किया अगर मैं x की जगह माइनस एक्स पुट कर दूँ, तो माइनस एक्स पुट करेंगे, माइनस एक्स का स्क्वायर भी प्लस एक्स स्क्वायर हो जाता है। सो इसका मतलब ये हुआ एफ ऑफ एक्स भी एक्स स्क्वायर है और एफ ऑफ माइनस एक्स भी एक्स स्क्वायर है, तो हम कहेंगे कि ये आपके पास even फंक्शन है। अब even फंक्शन की प्रॉपर्टी ये होती है कि ये अलॉन्ग वाई एक्सिस सिमेट्रिकल होता है, और अगर हम साइन और कॉस एक्स की बात करें तो हम लोग कह सकते हैं जो आपका कॉस ऑफ एक्स है वो even फंक्शन होता है। So cos of x is an example of even function. उसकी रीज़न क्या है, अगर आप cos of minus x put कर दें माइनस पाई से प्लस पाई तक, तो ये आपको सेम वैल्यू देगा जो कि आपके पास लाइक नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यूज सेम होंगे। तो यहाँ पे अगर हमारे पास कोई even फंक्शन गिवन हो और उसकी वैल्यूज़ अगर हम लिमिट्स कैलकुलेट करना चाहें माइनस पाई से प्लस पाई तक f of x d x हो, तो इसे आप लिखते होते हैं two times limits from zero to pi and f of x d x. तो कंक्लूजन ये हुआ, जो आप Fourier series में एफ ऑफ एक्स को सॉल्व कर रहे थे, अगर आपके पास ये एफ ऑफ एक्स जो है माइनस पाई से प्लस पाई तक हो और आपने इसको इंटीग्रेट करना हो, तो इसे आप two times limit from zero to pi f of x d x लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ये कहा कि आपका कॉस एक्स भी even फंक्शन है और जब कभी भी कोई even फंक्शन होगा उसको हम इस फॉर्म में लिख सकेंगे। अब यहाँ पे अगर मैं इसका ग्राफ प्लॉट करना चाहूँ अलॉन्ग एक्स एक्सिस, तो ये आपका एक्स एक्सिस लाइन है, ये आपके पास वाई एक्सिस लाइन है। लेट से आपने ज़ीरो से स्टार्ट किया, zero ninety degree, then one eighty, two seventy, three sixty, ये इधर जा रहा है। इसी तरह से यहाँ से इधर ले आए, ये कुछ ऐसे होगा।
अब अगर आप यहाँ से देखें तो ये आपकी वाई एक्सिस वाली लाइन है, ये आपकी एक्स एक्सिस वाली लाइन है, ये आपका माइन प्लस पाई था लाइक 180 डिग्री था, ये आपके पास माइनस पाई पे था लाइक माइनस वन डिग्री था। सो जो बिहेवियर इसका ज़ीरो से 180 तक है एग्जैक्टली वही बिहेवियर ज़ीरो से 180 तक नेगेटिव में भी है। तो अब बजाय इसके कि हम दोनों फंक्शंस को माइनस पाई से प्लस पाई तक अलहदा अलहदा इंटीग्रेट करें, हम ज़ीरो से पाई तक इंटीग्रेट करके उसको डबल कर दें तो ये हमें इवन फंक्शन की वैल्यू मिल जाएगी। तो ये आ गया आपके पास एक even function. Then even function के बाद हम लोग बात करते हैं ऑड फंक्शन की। ऑड फंक्शन क्या होगा? वो फंक्शन जिसमें अगर आप लोग एफ ऑफ माइनस एक्स ले लें तो वो minus times f of x आ जाए, उसको हम लोग ऑड फंक्शन कह सकते हैं। सो we से दैट अगर हमारे पास एक फंक्शन एफ ऑफ एक्स है, गिवन फंक्शन है, और उसके लिए आप लोग सॉल्व करते हो एफ ऑफ माइनस एक्स, अब ये minus times f of x के बराबर आ जाए, देन इस एफ ऑफ एक्स को हम कहेंगे ये आपके पास ऑड फंक्शन होगा। अब फॉर एग्जांपल इसकी वैल्यू आप ऐसे ले सकते हैं, फ़र्ज़ किया मेरे पास एक फंक्शन है f of x equals to x cube. अब यहाँ पे आप लोग f of minus x put कर दें तो ये आपके पास बन जाएगा माइनस एक्स का होल क्यूब, क्योंकि ऑड पावर है तो ये बनेगा माइनस टाइम्स एक्स क्यूब। तो इसका मतलब क्या हुआ, अब एफ ऑफ एक्स और एफ ऑफ माइनस एक्स आपस में बराबर नहीं है, एक माइनस का डिफरेंस आ गया। तो यहाँ पे आपके पास एफ ऑफ माइनस एक्स जो है वो minus times f of x के बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि ये आपका ऑड फंक्शन है। और इसके अलावा आपका जो साइन ऑफ एक्स होता है that is another example of odd function. So sine of x is an example of odd function. अब Fourier series में इवन और ऑड फंक्शंस का हमें क्या फ़ायदा होता है? हमने Fourier series में देखा था आप ए not find करते हैं, ए एन फाइंड करते हैं और बी एन फाइंड करते हैं। अगर हमें ये पता चल जाए कि आपका फंक्शन इवन है या फंक्शन ऑड है तो हमें दोबारा से कैलकुलेशंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। ऑड फंक्शन को हम स्ट्रेट फॉरवर्ड ज़ीरो कह सकते हैं और इवन फंक्शंस के लिए हम लोग सोल्यूशन सॉल्व करते हैं। अब क्योंकि हमने कहा ये ऑड फंक्शन है, तो ऑड फंक्शन के लिए आप लोग जो प्रॉपर्टी लिखते होते हैं limit from minus pi to plus pi हो और एफ ऑफ एक्स d x हो, ये हमेशा इक्वल होगा ज़ीरो के। That is one of the important and interesting properties कि जब कभी भी आपको ऑड फंक्शन दिया होगा उसके लिए f of x d x जो होगा माइनस पाई से प्लस पाई तक वो हमेशा ज़ीरो होगा, और अगर आपको इवन फंक्शन दिया हो तो उसके लिए f of x d x limit from minus pi to plus pi जो होगा वो ज़ीरो से टू पाई तक डबल हो जाएगा। So these are the basic properties of even and odd functions. अब इसके बाद हम, अ, Fourier series के लिए देखना चाहेंगे कि उसको कैसे सॉल्व करते हैं। वेल, अब अगर हमारे पास एक इवन फंक्शन है Fourier series में और हम लोग उसकी एक्सपेंशन फाइंड करना चाहते हैं तो हम देखते हैं कि सबसे पहले हमारे पास ए नॉट का फार्मूला था। ए नॉट का फार्मूला हमने जो लिखा था that was one by pi limit from minus pi to plus pi f of x d x. ये हमारे पास ए नॉट की वैल्यू थी। अब क्योंकि हमने कहा ये हमारे पास इवन फंक्शन है, सो माइनस पाई से प्लस पाई वाले को हम क्या लिख सकते हैं, टू टाइम ज़ीरो टू पाई लिख सकते हैं। सो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ one by pi into two times limit from zero to pi f of x d x. तो ये रिजल्ट आपके पास बनेगा two divided by pi and the limits are from zero to pi f of x dx। ये वैल्यू आ जाती है इवन फंक्शंस में ए नॉट की। सो जब कभी भी आपको क्वेश्चन दिया होता है Fourier series में, आपने चेक किया क्वेश्चन, उसके मुताबिक देखेंगे आपका फंक्शन इवन है या ऑड है। अगर आपका फंक्शन इवन है तो आप लोग इस फार्मूला के साथ आप ए नॉट की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। सेकेंडली उसके बाद हमने फाइंड करना होता है ए एन को। ए एन के बारे में हमने कहा था अगर इवन फंक्शन दिया हो तो उसके लिए हम लोग कुछ ऐसे लिखेंगे, ये बनेगा आपके पास one by pi limit from minus pi to plus pi और फिर उसके बाद f of x cos of n x then d x. अब यहाँ पे देखें तो क्योंकि एफ ऑफ एक्स आपके पास एक इवन फंक्शन था, cos of n x ये भी इवन फंक्शन है, so even function multiply by even function will always give you a even function. तो अगर ये इवन फंक्शन है तो माइनस पाई से प्लस पाई वाले को आप क्या लिख सकते हैं, टू टाइम्स ज़ीरो टू पाई लिख सकते हैं। तो ये बनेगा आपके पास, ये टू बाहर आ जाएगा, सो टू डिवाइड बाई पाई बन गया, लिमिट आपकी एक्सचेंज होके ज़ीरो से पाई बन गई, f of x into cos of n x d x बन जाता है। तो यहाँ से हम लोग ए एन की वैल्यू इवन फंक्शन में ऐसे फाइंड कर सकते हैं।
Then उसके बाद हमने बी एन फाइंड करना है। बी एन फाइंड करना हो जब आपको इवन फंक्शन गिवन है तो आपने फार्मूला ये पढ़ा था that is equal to one by pi limits from minus pi to plus pi, और उसके बाद यहाँ पे f of x into sine of n x है, फिर साथ डी एक्स आ जाएगा। अब अगर आप इसको देखें तो एक बहुत इंटरेस्टिंग रिजल्ट ये है कि एफ ऑफ एक्स आपका इवन फंक्शन था, sine of n x odd function है, so even function multiply by odd function will always give you an odd function. तो इसका मतलब है ये एज अ होल जो है वो आपके पास एक ऑड फंक्शन है। तो जब कभी भी आप ऑड फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं माइनस पाई से प्लस पाई तक, तो वो तो आपको क्या दे देता है, ज़ीरो दे देता है। सो इसका मतलब ये हुआ इवन फंक्शन की एक्सपेंशन में आपका बी एन जो होगा वो ज़ीरो बनेगा। बी एन ज़ीरो बनने का एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा वो मतलब बनता है। आपका ए not constant term आ रही थी, ए एन में सारी कॉज एन टर्म्स आ रही थी और बी एन में सारी साइन एन टर्म्स आ रही थी। क्योंकि हमने इवन फंक्शन की एक्सपेंशन सॉल्व की, कॉज एन एक्स टर्म्स तो हमारे पास अवेलेबल हैं, साइन ऑफ एन एक्स की सारी टर्म्स ज़ीरो हो गई। तो साइन ऑफ एन एक्स की सारी टर्म ज़ीरो होने का मतलब ये हुआ कि इवन फंक्शन में जो होगा वो सिर्फ कॉस टर्म्स कंटेन करेगा। मतलब हम कह सकते हैं Fourier series of even function will always give you the cos terms and no sine terms will be available in this function. तो ये तो आ गई आपके पास expansion of even function. Then उसके बाद हम लोग expansion of odd function find करना चाहते हैं। So expansion of odd function के लिए देखते हैं कि इसका बिहेवियर क्या होगा और किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि expansion of odd function है। अब expansion of odd function में सबसे पहले उसी तरह से हमने क्या फाइंड करना है, ए not find करना है, then उसके बाद ए एन फाइंड करना है और फिर उसके बाद बी एन फाइंड करना है। तो इनिशियली फर्स्ट स्टेप पे अगर मैं ए नॉट की बात करूँ, ए नॉट के लिए हमने कहा ए नॉट जो था that is equal to one by pi, limits are from minus pi to plus pi, f of x d x. और ये हम कह चुके थे जब कभी भी आपके पास इवन फंक्शन आएगा, सॉरी ऑड फंक्शन आएगा, तो माइनस पाई से plus pi f of x d x जो होगा ये आपको ज़ीरो दे देगा। सो पहला कंक्लूजन क्या हुआ, ऑड फंक्शन में आपकी कांस्टेंट टर्म लाइक जो आपने ए नॉट का नाम दिया था वो एग्जिस्ट नहीं करेगी। सो ए नॉट आपके पास हमेशा ज़ीरो आएगा। Then उसके बाद हम बात करते हैं ज़रा ए एन के लिए। ए एन के लिए जो फार्मूला हमने लिखा था that was equal to one by pi limits from minus pi to plus pi f of x d x. और जब आप लोग इसको सॉल्व करते हैं, सॉरी एफ ऑफ एक्स के साथ cos of n x d x भी होगा। तो जब आपके पास ये वैल्यू कुछ इस तरह से बनती है, f of x cos of n x d x है, क्योंकि यहाँ पे आपका f of x odd function है और cos of n x even function है। जब आप एक ऑड फंक्शन को इवन फंक्शन से मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट आपके पास एक ऑड फंक्शन आता है, और ऑड फंक्शन की एक्सपेंशन में आपने कहा था इसका इंटीग्रल हमेशा ज़ीरो होता है। सो ए एन की टर्म जो है ये आपके पास ज़ीरो हो जाएगी। Then उसके बाद अगर हम लोग इसी तरह से बी एन फाइंड करना चाहें तो बी एन के लिए हमारे पास कुछ रिजल्ट ऐसे था, that was equal to one by pi limits from minus pi to plus pi f of x into sine of n x d x. अब देखिए यहाँ पे हमने कहा एफ ऑफ एक्स हमारे पास ऑड फंक्शन है, sine of n x odd function है, ऑड फंक्शन नेगेटिव हुआ, ऑड फंक्शन फिर नेगेटिव हुआ, माइनस माइनस प्लस हो गया, जब ये प्लस आ जाएगा तो इसका मतलब है ये इवन फंक्शन हो जाएगा। सो बी एन आपके पास ओवरऑल ये एक इवन फंक्शन बन जाएगा, ये वाला, क्योंकि माइनस माइनस प्लस या ऑड ऑड इवन बना था। अब इसकी एक्सपेंशन में माइनस पाई से प्लस पाई तक हम two time zero to pi लिख सकते हैं। So B of n for odd function जो होगा ये इसकी जगह आप टू लिख सकते हैं। सो टू बाई पाई आ गया, लिमिट्स आपकी एक्सचेंज हो गई ज़ीरो से पाई तक, और f of x sine n x बन जाता है और उसके बाद डी एक्स। जब हमने expansion of even function ली थी उसमें हमने देखा था हमारे पास ए नॉट और ए एन मौजूद थे, लेकिन बी एन ज़ीरो हो गया था। सो, इसका मतलब ये हुआ था कि आपके इवन फंक्शन जो हैं वहाँ पे कॉस टर्म्स इन्वॉल्व थी, लेकिन साइन टर्म्स अवेलेबल नहीं थी। ऑन the other hand जब हम लोग ऑड फंक्शन को सॉल्व कर रहे हैं वहाँ पे आपका ए नॉट ज़ीरो हो गया, ए एन ज़ीरो हो गया, लेकिन बी एन ज़ीरो नहीं है। तो बी एन ज़ीरो ना होने का मतलब ये हुआ कि आपकी साइन टर्म्स अवेलेबल होंगी। सो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग रिजल्ट है। आपको जब कभी भी कोई Fourier series लिखने का कहा जाए, आप माइनस पाई से प्लस पाई तक चेक करते हैं फंक्शन आपका इवन है या ऑड है। अगर फंक्शन इवन है तो उसमें आप जस्ट ए not और ए एन फाइंड करेंगे, बी एन फाइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जब आपका फंक्शन ऑड होगा तो उसमें ए नॉट और ए एन फाइंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली बी एन फाइंड करेंगे तो आपको उसकी एक्सपेंशन मिल जाएगी। और कंक्लूजन ये हुआ, आपके जितने फंक्शंस जिनमें Simply cos of x involve है तो आप कह सकते हैं वो आपके इवन फंक्शंस आ जाएंगे, और जिनकी एक्सपेंशन में simply sine of x involve है तो वो आपके पास odd functions होंगे। और फ़र्ज़ किया अगर हमारे पास कॉस और साइन दोनों टर्म्स एग्जिस्ट कर रही हैं तो इसका मतलब ये होगा कि आपका फंक्शन मिक्स्ड होगा, उसको आप even और ऑड कैटेगराइज नहीं कर सकते। So that's it for today. That was the concept about even and odd functions and expansion of Fourier series for even and odd functions. इसके साथ आप लोगों ने कुछ होमवर्क ट्राई करना है, और वो होमवर्क आपके पास जो होगा उसमें आप लोगों ने एग्जाम्पल नंबर नाइन और एग्जाम्पल नंबर टेन सॉल्व करनी है। These will be your homeworks and ten. Thank you very much.